करोगे क्या करोगे प्राइम फेक्टाइजेशन आपको पता है दो पे जाएगा तो कितना आएगा 180 आएगा ठीक है फिर दो पे जाएगा तो कितना आएगा 90 और दो पे जाएगा तो कितना आएगा 45 तीन पे जाएगा तो कितना आएगा 15 और तीन पे जाएगा तो पांच और पांच पे जाएगा तो कितना आएगा एक आएगा इतना आएगा एक आएगा तो अपने को पता है तीन सो साथ है उसको हम क्या लिख सकते हैं दो की क्यूब तीन की स्केर और क्या लिख सकते हैं भी पांच लिख सकते हैं दो की क्यूब तीन की स्केर और हम क्या लिख सकते हैं पांच सबसे पहले कल हमारा ये क्यों संथा कि अगर हमें ऐ भाजे गुन खंड निकालने हैं अगर हमें क्या निकालने हैं ऐ भाजे गुन खंड तो स्ट्रेंट्स क्या करोगे ऐ भाजे गुन खंड निकालने हैं तो चाहे तो आप इनको गिन लो कि एक दो तीन च्यार पांच और 6 समझ गे तो एब आजे गुंखन कितने होगे strengths 6 होगे और चाहे आप आजे गुंखन निकलने हैं तो आप ये जोड़ लो कि power जोड़ते हैं क्या करते हैं power जोड़ते हैं और power कब जोड़ते हैं सबसे पहले आपको prime factorization करना है prime factorization करने का मतलब यहां पर ऐसी संक्या नहीं होनी चे जो भज्य संक्या की power हो जैसे 3 की जिगे 9 लिग दूँ तो फिर वो prime factorization नहीं है पांच की जिगे 25 लिग दूँ तो वो prime factorization है नहीं है समझ गे ऐब भज्या गुनन खंड विदी से आप ऐब आजे संक्या हो में पदलोग हैं तो 2 की power 3 था फिर 3 की power 2 था फिर 5 की power 1 था और इनको जोड़ोगे तो आपको पता चल गया यह answer कितना आगया आपका 6 हो गया कितना आगया अच्छा है तो सबसे पहले कल हमने यही क्योशन पड़ा था कि हमें एब आजे गुन खंड गयाद करने हैं तो इस परकार है अब मेरा क्योशन आप से यह हवी इसी क्योशन में पूछ ले कि एब आजे गुन खंडों के परकार बताईए कितने परकार के एब कितने परकार के मिले हैं यहां एब आजे गुंखंडो की जो संख्या होगी वो तो आपके पास होगी इच्छा है लेकिन एब आजे गुंखंडो की क्या पूछ ले आपको परकार पूछ ले तो कितने आएंगे बताइए भी एब आजे गुनखंडों के परकार पुछे तो कितने आएंगे हाँ सारा रिपीट करूँगा टेंशन मतलो 360 उसके एब आजे गुनखंड किये और 2 की पावर, 3 की पावर, 2 और 5 ऐसे लिख लिया फिर चाहे तो आप इनको गिन लो 1, 2, 3, 4, 5 और 6 और चाहे आप पावर है ना उनको एक एक बढ़ा के लिख दो पावर है उनको सिधा जोड़ लो 3, 3 की पावर दो, ये 2 और 5 की पावर एक ये जो पावर है ना इनको जोड़ लो 3 और 2, 5 और 1 की कितना हो गया? 6 पावर जोड़ते हैं अजितने पावर कितने पावर के आधोहै तो है आधायसंगई जितने पावर के अमें मिली है एब आजे संग्या जैसे दो है वो एक एब आजे संग्या है, तीन है वो क्या है, एब आजे संग्या है, पांच आजे संग्या है, एब आजे संग्या है, तो यहाँ अन्चराब का कितना हो गया, तीन हो गया, एब आजे गुन खंडो के जो परकार है, वो कितने है, तीन है, यह बात आप है, समझना. समझ आगे बात यह. जितने भी इस ट्रेंट लाइव है, वो जदा सजदा वीडियो को सेर कर दीजिए. जितने भी आपके पास ग्रूप है, उनमें सेर कर दीजिए भई. नेक्स्ट अपना क्योशन क्या है? जिसे कल अपने बात कर रहे थे, तो सो को आप क्या लिख सकते हो, 2 की स्केर, और 5 की स्केर. ठीक है, हमने ऐवाज ये गुनखंडों की बात कर ली थी कल, लास्ट आप हम कर रहे थे, गुनखंडों का योग. तो सबसे पहले सबी गुनखंड कितने होंगे? सो के अगर क्यों सन अमारा ये हो जाए कि सो के सभी गुननखंड ग्याद करो सभी गुननखंड कितने होंगे सभी गुननखंड कितने होंगे ये क्यों सन है अपना सो के सभी गुननखंड कितने होंगे मालो ये क्यों सन है अपने पास तो 100 के सभी गुनखंड कितने हो गई यह क्यों सना है तो आप क्या करोगे सबसे पहले 100 का प्राइम फेक्टर जैसे नहीं किया 2 की स्केर और 5 की स्केर ठीक है अब आप क्या करोगे strength कि हमें 100 के सभी गुनखंड क्याद करने है सभी गुन खंड क्याद करने है तो आप क्या करो दो की स्केर फिर आप लिखो दो की स्केर है तो आप कहां से स्टार्ट करो भी दो की पाउर जीरो से दो की पाउर जीरो, दो की पाउर एक, दो की पाउर दो पांच की स्केर है तो 5 की पावर 0 का मान 1, 5 की पावर 1 का मान 5, और 5 की स्क्वेर का मान 25, क्योंकि जिसका आथ की पावर 0 थी, उसका मान क्या होता है? एक होता है, ठीक है? अब आप क्या करोगे strength क? सबसे पहले एक काम करने आपको, इस 1 को 1 से गुना करो, तो यह 1 मिल गया, एक को पांच से गुना करो तो पांच मिल गया एक को पत्चीस से गुना करो तो पत्चीस मिल गया फिर दो को एक से गुना करो तो दो मिल गया दो को पांच से गुना करेंगे तो दस और दो को पत्चीस से गुना करेंगे तो कितना हो गया पचास फिर 4 को 1 से गुणा करेंगे तो 4, 4 को 5 से गुणा करेंगे तो 20 और 4 को 25 से गुणा करेंगे 100 तो ये कितनी संख्या आगे देखो 100 संख्या आगे कितनी संख्या आगे 100 संख्या आगे समझगे कितनी संख्या आगे स्ट्रेंट 100 संख्या आगे कितनी संक्या आगी? 9 संक्या आगी सो के जो सभी गुननखंड है वो कितने है? 9 है सो के सभी गुननखंड है वो कितने है? स्ट्रेंट 9 है समझे गे? 1, 5, 25, 2, 10, 50, 4, 20, 100 सो में 9 संक्याओं का भाग जाता है तो सो के सभी गुननखंड कौन-कौन से यह भी मैंने बता दिया भी कैसे पता करते हैं आपको कौन-कौन से आए तो इस परकार पता कर सकते हो लेकिन एक्जाम में यह तो अपने को टाइम काफी लग जाएगा तो इसका सोर्ट क्या है कि अगर आपको सभी गुननखंड ग्याद करने हैं तो जितनी भी संख्या आपके पास दिखाई दे रही है उनको एक एक बढ़ा कर गुणा कर लो जैसे दो की पावर दो है तो दो की जगें क्या लिख लो? तीन पावर दो है ना उसकी जगें तीन लिख लो पिर पावर टो है तो उसकी जगें 3 लिख लो और अपस में गुणा कर लो तीन तीने कितने होगे? 9 होगे तीन तीने कितने होगे देखो 9 होगे समझ गे? यह ध्याण रखना सभी गुनखंडो की संख्या ग्याद कर सकते हो आप आप किस प्रकार ग्याद की जा सकती है, तो ये बात आप है, ध्यान रखना, जैसे देखो, अपने सो पे बात चार रही थी, सो को मैंने लिखा 2 की स्केर और 5 की स्केर, तो मैंने ये दिया आपको, 2 की पाउर 0, 2 की पाउर 1, 2 की पाउर 2, और, इसी में देख लो, सो के सभी गुन खंड कितने होगे भी, 9 होगे, सभी गुन खंड कितने होगे, 9, ठीक है, सो के सभी गुन खंड कितने होगे, 9 होगे, समझगे बात ये सो के सभी कुनखंड कितने होगे स्ट्रेंट नो होगे अब एक बात आओ सो के सभी कुनखंड ये आए ना तो इनका अगर योग करूं मै एक पलस दो पलस चार पलस पांच पलस दस पलस बीस समझगे तो चार दुछेर एक साथ हो गया पांच दस पंदरा बीस पैंटीस और फिर इसमें कितना कितना जोड देंगे अपने पास दस बीस और फिर अपने पास रह गया पच्चीस पचास और सो ये गुनखंडो का योग है इनको जोड़ें तो आपको बता चल गया सो और पचास कितने होगे एक सो पचास और पच्चीस एक सो पिचेतर और ये बीस एक सो पिचेतर इस पिचान में पांच दो सो चार दो सो च्छे और दो सो साथ समझगे सो और पचास कितने होगे 150, 175, 170 और 20 अपने पास कितने हो गे भी? 175 और 20, कितने होगे? 190, 205, 210, 217 होगे. कितने होगे? 217. तो यहाँ गुन्खंडों का योग कितना हो रहा? 217 हो रहा है न? अब आप बात आओ. यह तो आपको बता दिया, मैंने गुन्खंड, सबी गुनखंड इस परकार निकाले और फिर Amanda सबी गुनखंडों का योग 2 सत्रा आया अब आप अग्जाम में तो इस तरीके से नहीं कर सकते तो इउप्जाम में क्या तरीका आपना होगी इउप्जाम में इसको करने का तरीका आप के पास यहोना चाहिए 2 की क्या लिख सकते हो आप में 2 की स्केर और 5 की स्केर 2 की स्केर और क्या लिख सकते हो strength 5 की स्केर तो आप क्या करो 2 की पाउर 0 है आपके पास 2 की पाउर 1 है 2 की पाउर 3 है ये लिखे आपने फिर 5 की पाउर 0 है 5 की पाउर क्या है एक है और पांच की पावर क्या है दो है दो की पावर जिरो का मान क्या होता है एक पलस दो की पावर एक का मान दो दो की पावर तीन का मान आठ समझे गे दो की पावर दो तक जाना था दो की पावर जिरो दो की पावर एक आपके पास दो सत्रा तो आप इन चीजों को समझ के आप डारेक्ट अगर क्यों सन करना चाहों तो मैं सारे क्यों सनों की बात करूँ तो आप ये ध्यान रखना जैसे आपके पास कोई संक्या 420 है तो 420 के आप हेक्टर कर लो दो पे गया 210, दो पे गया 105, समझे गए? फिर तीन पे जाएगा तो कितना ऐगा? 35 फिर 5 पे जाएगा तो कितना आएगा 7 और 7 पे जाएगा तो कितना आएगा एक आएगा तो अगर आपको एब आजय गुनखन निकालने हैं सबसे पहले मैं सारे क्योसनों को जवाब दे देता हूं 2 की स्केर 3 गुना 5 गुना क्या लिखोगे स्ट्रेंट साथ लिखोगे आप आजय गुनखन में अगर आप आजय गुनखन निकालने हैं तब हम क्या करते हैं पावर जोडते हैं तो आप कहोगे 2 2 की पावर 2 है फिर 3 की पावर 1 है फिर 5 की पावर 1 है फिर 7 की पावर 1 है सिधा पावर को जोडते हैं दो रेक तीन रेक चार रेक कितना हो गया पांच आ गया तो अपने को ये पता चल गया है चार सो बीच के एब आजे गुनखंड कितने है भी पांच है चार सो बीच के एब आजे गुनखंड कितने है पांच है तीन चार पांच समझ गये एब आजे गुनखंड कितने है जैसे दो की पावर दो है तो एक लिखो तीन, तीन की पावर एक बढ़ाओगे दो लिखोगे, पांच की पावर एक है तो एक बढ़ाओगे दो लिखोगे, साथ की पावर एक है तो एक बढ़ाओगे दो लिखोगे, तीन दूए छे, छे, दूए बारा, बारा, दूए कितने तो आप ध्यान रखना, 420 में total कितनी संक्याओं का बाग जा सकता है, 24 संक्याओं का, कितनी संक्याओं का बाग जा सकता है, 24 संक्याओं का, लेकिन अगर अगर अपने को इनी 24 संक्याओं का योग, पूछ ले, student, क्या पूछ ले, इनी 24 संक्याओं का योग, तो आप ध्यान द 420 को आप क्या लिख सकते हो 2 की पावर 2 गुणा 3 गुणा 5 गुणा 7 यही लिखाता समझ गे समझ गे बात यह अब देखो अगर हमें गुन खंडो का योग निकालना है तो क्या तरीका अपनाना है गुन खंडो का योग निकालना है 2 की पावर 0 फिर दो की पावर एक, फिर दो की पावर दो, ठीक है, फिर तीन की पावर जीरो पलस तीन की पावर एक, समझे गे, ये बात समय आगे, फिर पांच की पावर जीरो और पलस पांच की पावर एक, फिर साथ की पावर जीरो पलस साथ की पावर एक, इनका मान निकाल लो, दो की पावर दो का मान चार पलस दो पलस एक चार तो चाहर एक कितना हो गया साथ तीन की पावर जीरो का मान एक और तीन की पावर एक का मान तीन तो ये चार समझें पांच की पावर जीरो का मान एक और पांच की पावर एक का मान पांच तो ये कितना हो गया चाहर और साथ की तो आपके पास कितना हो जबाए 168 है 22 इंटू 4 कितना हो गाए 168 और 168 को किससे गुणा करोगे 6 से गुणा कर दोगे तो आट छिके कितने हो गे अड़ तालीस च्यार 6 36 और च्यार कितने हो गे भी 44, 46, 46, 10, 1008 आ गया सबी गुुर्ण खंडों का योग आ अगया वो कितना आ गया स्ट्रेंट से 1008 आ गया तो ये बात ध्यान रखना समझे दो आगे बात यह ये बात आपको ध्यान रखनी है सबी गुुर्ण खंडों का योग समझ में आ गया क्या आप comment box में लिखे यहां तक जो बात बताई है वो समझ में आ गई क्या यहां तक जो बात बताई है वो समझ में आ गई सभी को गुणन खंडों का योग 420 के अच्छा चोरी चोरी ध्यान रखो मैंने एक चीज में गड़बड कर दी यहां देखो च्यार दो च्यार एक कितना होना था? साथ होना था यह तीन रेक च्यार सही है पांच रेक च्यार सही है साथ रेक आठ सही है यहां दो की पावर दो च्यार दो की पावर एक दो और दो की पावर जीरो यह 4, 2, 5, 1, 6, 7 था, 7 से गुना करोगे, 7 से गुना करोगे तो क्या हो जागा स्ट्रेंट, 7 से गुना करोगे तो 7, 8 कितने होगे, 56, 5, 7, 6, 6, 5, 7, 6, 7, 4, 7, 4, 7, 4, 7, 4, 7, 4, 7, 4 होगे, 11, तो 1106 हो गया, कितना हो गया, 1106 हो गया, यह ध्यान रखना, आँ बिल्कुल, ठीक है, तो यह बात आप ध्यान रखना, समझें आगी बात ही है, मैंने क्या क्या, अगर आपको गुन खंडों का योग याद करना है, अगर गुन खंडों का योग याद करना है, तो आपको क्या करना है, गुणखंडों का योग याद करना है तो मैंने कहा कि इनको इस पर करलिक लोगे और फिर आप गुणा कर लोगे क्या कर लोगे भई गुणा कर लोगे तो गुणा करो आप कितना है जल्दी जल्दी बता दीजिए समझ गे बात ये यह बाद समझ में आ गई क्या सभी को अच्छ अच्छ थीक है मेनिसा जी बिलकुल यहां और गलती कर दी मैंने साथ रेक जोड के लिखना था यहां पे तो आठ लिखना था क्या लिखना था भई आठ लिखना था बिलकुल बहुत इसका मतलब बहुत अच्छ तरह किसे आप ध्यान दे रहे हो दन्यावाद आपका ठीक है सई है इसी तरीके से पढ़ना चाहिए अपने को आर्ट चिके कितने होगे 48 और शाट चोक कितने होगे 28 अपने को क्या करना है strength अपने को क्या करना इसमें कि अब हम किसका गुणा करेंगे 28 और 48 का गुणा करेंगे 28 इंटू क्या गुणा करेंगे 48 तो जिनका अंसर 1344 था वो बिल्कुल सही था तो यह बात आप ध्यान देना बिल्कुल सही डंग से पढ़ रहे हो आप तो इसका अंसर क्या हो गया? 1300 चपाल, इस बिलकुर राइट अंसर है ठीक है? तो मैं आपको बात समझ में आगी कि गुंदखंडों का योग जाद करना है तो इस परकार जाद करोगे जैसे मालो एक योशन करते हैं मने और 260 है 260 है तो 260 आपको पता है 260 है और इंटू 10 लिख लिया 260 है वो 6 की क्यूब इंटू 10 है ये बात समझ देगा आप है प्राइम फेक्टरिजेशन करेंगे 2 गुना 3 की पावर 3 लिख सकते हैं गुना 10 है तो 2 की पावर 5 लिख सकते हैं तो 2 की पावर 3 3 की पावर 3 इंटू 2 इंटू 5 तो आपके इसके गुन खंढ़ उगे 2 की पावर 4, 3 की पावर 3 और 5 यही हो गए न यही हो गए आपको पता चल गया यह बात सम्झ में आगी क्या सभी को 2 की पावर 4 गुना 3 की पावर 3 गुना क्या लिख लिए आमने 5 लिख लिया तो आप क्या करोगे अगर इसमें ए बाजे गुन्ख़ंटो कि इसेंग्या निकालनी है आप ऐसे भी कर सकते हो भई अगर कोई करना चाहे तो 260 है 2 पे जाएगा तो 108 आजएगा एक जारसी पिर 2 पे जाएगा तो 540 आगया फिर 2 पे जाएगा 270 आगया फिर 2 पे जाएगा, कितना एगा, 135 आएगा, फिर 3 पे जाएगा, 3 पे जाएगा, तो कितना एगा, 45 आएगा, फिर 3 पे जाएगा, तो क्या एगा, 15 और 3 पे जाएगा, तो 5 पांच पे जाएगा, तो यह एक है, तो आपको पता चल गया, आपके पास, प्राइम फेक्टाइज जिसने इसका एब आजे गुंध खंड विद्धी से ये गुंध खंड निकालोगे तो 2 की पाउर 4 गुणा, 3 की पाउर 3 गुणा क्या बनेगा भी? 5 बनेगा. समझ गए? अब एक बात ध्यान दीजिए यहां पे. अपने को क्या करना है? अगर एब आजे गुंध खंडो की सं क्या निकालनी है? तो आप क्या करोगे चाय तो इनको गिन लो. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. चाय मैंने का पाउर जोड लो. क्या कर लो? पाउर जोड लो. जैसे 2 की पाउर 4 है तो 4 लिख लो. 3 की पाउर 3 है तो 3 लिख लो. 5 की पाउर 1 है तो 1 लिख लो. 4, 3, 7 रेक कितने होगे? 8. तो ये पहले क्यों सनका अंसर हो गया? अगर आपको निकालने है सभी गुन अंखंड है. अगर आपको क्या निकालने है? सभी गुन अंखंड है. तो आप क्या करोगे सभी गुन अंखंड में? कि जो भी संक्या है उसकी पाउर एक-एक बढ़ा कर आपस में क्या कर लेते है student गुणा कर लेते हो तो 4 है तो आप क्या लिखोगे 5, 5 की पाउर 3 है तो क्या लिखोगे 4, 5 की पाउर 1 है तो क्या लिखोगे 2 देखो मैंने खा पावर को एक एक बड़ाकर गुणा कर लेते हैं, जैसे चारकी जगा हैं ने लिखा 5, तीन आइ लिखा 4, 5 की पावर एक है तो एक की जगा है उन्हें लिखा 2, इनका गुणा कर लेते हैं, तो 5 इंटू 4, 20, 20 इंटू 2 कितना हो गया है? 14, तो यह आपका क्य हो गया सभी गुन खंड आगे यह आपके क्या होगे सभी गुन खंड आगे ठीक है अगर हमें गुन खंडों का क्या ग्याद करना योग ग्याद करना है तो आप क्या करोगे आपको पता है दो की पाउर चार तक के मान निकालने दो की पाउर जीरो से लेके दो की पाउर चार तक के तो आप बताईए यहां इसको थोड़ा सा सोट में आप कर लेना कि आपको पता है दो की पाउर जीरो का मान एक होता है पलस दो की पाउर एक का मान दो होता है दो की पाउर दो का मान चार होता है आठ और फिर 16 अपने क्या किया दो की पाउर चार तक के सारे मान निकाले 2 की पावर 4 का मान 16, 2 की पावर 3 का मान 8, 2 की पावर 2 का मान 4, 2 की पावर 1 का मान 2, 2 की पावर 0 का मान 1 ठीक है, तो 16 और 4 20 और 8 28, 2 30 और 1 कितने होगे? 31 यहां तो आपके पास कितने होगे? 31 होगे कितने होगे strength? 31 होगे समझ गए तीन की पावर तीन तक का मान निकलोगे तो तीन की पावर तीन तक का मान नकलोगे तीन की पावर तीन का मान क्या हो गया 27 तीन की पावर दो का मान हो गया 9 तीन की पावर एक का मान 3 हो गया और तीन की पावर जीरो का मान एक हो गया 27 और 3 कितने हो गए? 27 और 3 तीस नो और 11, 10 तो यह कितना हो गया? 40 5 कई 0 और 5 कई 1 कमान जोड़ोगे तो कितना हो जागा 6 हो जागा समझे गे? तो 6 को गुना किए 31 है तो 6 कम 6, 6 तीए 18 167 क्या हो गया? 40 और 180 को किस से गुना कर compliant? 40 से गुना करोगे तो 0 तो आई गया, 6 चोके कितने होगे, 24 अंसिल 2, फिर 8 चोके कितने होगे, 32 और 2 कितने होगे, 34, 3, 4 एकम 4 और 3 कितने होगे, 7, तो 74, 44 जिन जिन स्प्रेंट का अंसर है, उनका बिल्कुल सही है, यहां तक हमने 3 क्यों संकिये, हमारे पास ये 3 क्यों संबी स्ट्रेंट को कलिये रहना, बताए भई, ये 3 क्यों संबी स्ट्रेंट को कलिये रहना, पहला, दूसरा और तीसरा, ठीक है, अब अगर कभी भी आपको इसमें सम गुनखंड पूछ ले, क्या पूछ ले, सम गुनखंड पूछ ले, अगर कभी भी आपको इसमें से क्या पूछ ले, सम गुनखंडों की संक्या पूछ ले, जैसे सभी गुनखंडों की संक्या कितनी आई थी, 40 आई थी, इसमें हमें सम गुनखंडों की संक्या पूछ ले, क्या पूछ ले भई, सम गुनखंडों की संक्या, ठीक है, तो 2160 है, त कि सम गुननखंड कितने हैं, क्या ग्याद करना हो, सम गुननखंड है, आप ये बताइए, यहां बहुत concept वाली बात आने वाली है, आप ये बताइए, कि अगर सम गुननखंड होता है, सम संख्या किसका गुनज होती है, तो आप वोगे सर, सम संख्या दो का गुनज होती है, स समसंक्या किसका multiple होती है? 2 का. तो अग इसमें से मैं ये लिख लूँगा. 2 की power 4 गुणा 3 की power 3 गुणा 5. समसंक्या किसका multiple होता है? 2 का. तो आप ये ध्यान दीजिये कि इसमें से मैं 2 common ले लूँगा. 2 की power की जगे यहां. 2 की power क्या बचेगा? अभी तीन बचेगा, समझ गे, दो की पावर क्या बचेगा, तीन बचेगा, एक बात ध्यां रखना, कि अपने पास जो संख्या है, ऐसी बात नहीं है, कि इसको हम, कोई ऐसे स्टुमेंट में समझ लेना, कि इसको सभी के साथ गुना करना है, आपको पता है, सम गुन खंड हो यह जो बचा है, समझ गे, केवल इसकी पावर एक एक बड़ा कर गुना कर लो, केवल इसकी पावर एक एक बड़ा कर गुना कर लो, यहां तीन है तो आप क्या लिखो, चार, यहां तीन है तो आप क्या लिखो, चार, एक है तो क्या लिखो, दो, चार, चोके, सोड़ा, गुंखंडों की संक्या क्या है 32 अब एक बात ताओ अगर हमें विशम गुंखंडों की संक्या चाहिए अगर हमें ओड फेक्टर चाहिए अगर विशम गुंखंडों की संक्या चाहिए तो आप क्या करो दो को खतम ही कर दो यहां से केवल तीन की पावर तीन और पांच लिख नहीं То 2 की power 4 है वो पूरा ही खक्तम हो जाएगा तो यहाँ 3 की power 3 है तो क्या लिखोगे 4 और 5 की power 1 है तो क्या लिखोगे 2 तो 4 को 2 से गुना करोगे तो देखो विसम गुरुनखंडो की संग्य क्या की जी श्ट्रेंट आठ आ गई विशम गुणखंडों की संग्या क्या आगे जी आठ आगे समझ गए बिल्कुल मधूर गार्मेंट्स रवी दिपक परमिला रेनुस्तार मम्ता मधूर सच्ची दिपक बिल्कुल सही बता रहे हो आप सही आंसर है देविलाल खिचड तो ये ध्यान रखना आपको पता चला ना विशम गुणखंड के से निकालोगे और सम गुणखंड के से निकालोगे तो बड़ा असान तरीका है अपने पांच क्योशन हल कर चुके हैं क्या क्या चीज़े एब आजे गुणखंडों की संख्या सभी गुन्खंडों की संख्या, सभी गुन्खंडों का योग, एब आजे गुन्खंडों की संख्या, और सम गुन्खंडों की संख्या, और विसम गुन्खंडों की संख्या, अब एक बात होता ये, यहाँ concept आपको समझने वाला क्या था, समझने वाला ये था कि अगर हमने स की पावर चार गुना तीन की पावर तीन गुना पांच आपको कह दे एकीस सो साथ के वो गुन इनखंड ग्याद करो जो साथ के गुनज हो 60 के गुणज हो अब जिसे देखो 2 के गुणज निकला वैसे यमें 60 बाहर निकलना है क्या बाहर निकलना है भई? 60 बाहर निकलना है तो आप क्या करो भई? 60 के गुणज वो गुणज कितने है 2160 के उन गुणजों की संख्या ग्याद करो या उन संख्याओं, वो संख्याईं कितनी है, जो 60 के गुनज है, ऐसे नंबर कितने है, 2160 के, जो 60 के गुनज हो, तो हमें 60 के गुनज निकालना है, 60 का मतलब क्या हो गया भी, 60 का मतलब 2 की पावर कितनी हो गई, 3, 2 की पावर कितनी, 2, 15, 60 होते हैं, और 1 चाहिए 3, और 1 चाह में से 2 की पाउर 2 चाहिए तो यहां क्या लिखोगे 2 की पाउर 2 3 की पाउर 3 में से 3 की पाउर 1 चाहिए तो यहां क्या बचेगी 3 की पाउर 2 5 की पाउर 1 में से 5 उसको चाहिए तो इतना ही बचा हमारे पास इनकी पावर बढ़ा कर गुणा कर लो दो है तो क्या लिख लो तीन और दो है यहां तीन के पावर दो बची तो यहां क्या लिख लो तीन पावर को एक एक बढ़ा कर गुणा कर लो तीन तीन कितने होगे नो होगे तीन तीन कितने होगे भी होगी A.C. Sankhya अगर आपको यह पुछे कि कौन कौन सी होगी A.C. Sankhya तो आप क्या करोज़ जिसे 2 की पाउर 2 तो इन को लिख लो 2 की पाउर 0 2 की पाउर 1 2 की पाउर 2 ठीक है? और फिर मैंने लिखा 3 की पाउर 0 3 की पाउर 1 और 3 की पाउर 2 हमें 60 के multiple चाहिए आप बताएं दो की पावर जीरो का मान क्या होता है एक इनका मान लिखना है तो लिख लो आप ये एक ये दो और ये कितना हो गया चार ये एक ये तीन और ये क्या हो गया नो तो अब इनका गुणा कर लो आप समझ गए इनका क्या कर लोगे गुणा समझ आगी बात ये 60 का इन संक्याओं से क्या कर लेंगे गुणा 60-60-60-60-60-60-60-60-60 इस परकार तो ये अपने पास क्या मिल जाएंगे भई 60 के गुणाज मिल जाएंगे क्या मिल जाएंगे 60 के गुणाज देविलाल खीचड़ कन्फ्यूज हो रहा है तो भई दुबारा देख लेना वीडियो और तो क्या इलाज है ठीक है तो यह द्यार रखना कोई जुरूर नहीं है क्योंकि पेपर का किसी को पता नहीं है किस परकार का पुछा जाए अगर मैं किस परकार से बनाई जा सकते हैं कितने बनाई जा सकते हैं समझेगे ठीक है जैसे आब एककोषण दे रहा हूँ इसका अमसर देना आप एक हजार असी के कि अब आज गुंठन कितने होंगे ये क्योशन बताओ आज गुंठन कितने होंगे फिर सभी गुंठन कितने होंगे और फिर गुननखंडों का योग क्या होगा गुननखंडों का योग कितना होगा ठीक है सम गुननखंड कितने होगे और विसम गुननखंड कितने होगे ये पांच क्योशन आपके लिए इंपोर्टेंट है ये पांच क्योशन बड़े इंपोर्टेंट है भई पुछा जाता है लेकिन वो 60 के multiple है या पीन के multiple है लाश्ट क्योशन है इसका अनसर देदो ये लाश्ट क्योशन है आज का बताइए भी क्या एगा टेंसर मतलो इसके अनसर दीजिए कल अपने इससे आगे के जो इसके level के question है वो भी अपने करेंगे जैसे 60 के multiple के आप पूछ ले या आपको पूछ ले कि 1080 मैसी कितनी संक्या जो पूरण वरक हो है ना पूरण घन हो सभी का अनसर दीजिए भई अब बताइए 1080 का prime factorization क्या होगा 1080 का prime factorization क्या होगा तो आपको पता है 1080 इसको मैं लिख सकता हूं 12 into 9 into 10 है ना 12 में है 3 और 2 की square 9 में है 3 की square और 10 में है 5 into 2 तो आपको पता चल गया 1080 के जो prime factorization होगे और 2 की power क्या होगा भी 3 ठीक है 3 की power क्या होगा 3 समझ गई और फिर होगे इसमें 5 2 की power कितना होगा 2 की power 2 और 2 की power 1 2 की power 3 3 की power कितना होगा 3 और 5 यह आगया prime factorization ठीक है यह इसका prime factorization अगया अब बताएए इसमें एब आजे गुनखंडो के संक्या गयाद करने हैं तो सिधा power जोड़ो तीन पलस तीन पलस पांच की power एक है तो कितने होगे 7 कितने होगे भी 7 अगर हमें क्या निकालना इसमें सभी गुनखंडो की संक्या निकालना है तो आप power को एक एक बढ़ा कर गुना कर लो चार चुकिए------------------------------------------------------------------------------------------------------------------------------------------------------------------------------------------------------------------- का मान 4 होता है 2 की पाउर 1 का मान 2 होता है और 2 की पाउर 0 का मान होता है इनको जोड़ेंगे तो 8 दो 10 और 14 और 15 ठीक है फिर 3 की पाउर 3 तक मान निकाल लगे तो 3 की पाउर 3 का मान 27 तीन की पाउर 2 का मान 9 3 की power 1 का मान 3 और 3 की power 0 का मान 1 27 और 3 30 ये हो गया 40 ठीक है? 5 की power 1 तक का मेरे निकाल powinगे तो 5 की power 1 का मान 5 और 5 की power 0 का मान 1 तो ये हो गया 6 समझगे? 15 छोके कितने हो Broken 600 गुना 6 तो इस का अनुसर किना आएगा? 36 आएगा 36 समझगे? अगर आपको सम गुनखंडों के संग्या निकालनी है तो आप क्या लिखोगे दो की पावर दो अगर बाहर कर लोगे तो दो की पावर दो गुना तीन की पावर तीन गुना पांच लिखा जाएगा हमें सम गुनखंडों में केवल इनकी पावर बढ़ानी है, तो दो की पावर दो है, तो आप क्या लिखो, तीन, तीन की पावर तीन है, तो चार लिखो, पांच की पावर एक है, तो दो लिखो, चार ते बारा बारा दू, ये कितने होगे भी, चोवीस, कितने होगे, चोवीस, सबी गुंखंड कितने ह फाली संख्या छोड़ देना इस में से केवल विशम संख्याऊं ही उठाने आपको 3 की पाउर 3 और ये 5 तो इनके पाउर बढ़ाऊँगे तीन की पाउर 3 है तो क्या लिखोगे चार और पांच की पाउर 1 तो क्या लिखोगे गई दो तुँमे।